नमस्कार, मैं हूं शशि, संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
cbse board result जारी, Jharkhand में लड़कियां रहीं अव्वल। सीबीएसई के बारहवीं बोर्ड का परिणाम शुक्रवार को जारी कर दिया है। प्रदेश का रिजल्ट नवासी पॉइंट सात दो प्रतिशत रहा। बता दें, इस बार भी छात्राओं का ही दबदबा रहा है। बानवे पॉइंट नौ चार प्रतिशत छात्राएं सफल रही है, जबकि छात्रों का पास प्रतिशत सतासी पॉइंट चार पाँच रहा है। वहीं सीबीएसई दसवीं में Jharkhand के रिजल्ट चौरानवे पॉइंट चार पाँच प्रतिशत रहा है। वहीं पंचानवे पॉइंट तीन जीरो प्रतिशत छात्राएं सफल रही, जबकि तिरानवे पॉइंट नौ जीरो प्रतिशत छात्र सफल रहे हैं। गौरतलब है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा बारहवीं बोर्ड परीक्षा का आयोजन 15 फरवरी से 5 अप्रैल के बीच आयोजित की गई थी। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सीबीएसई दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षा में सफल विद्यार्थियों को बधाई और शुभकामनाएं दी है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि सीबीएसई बोर्ड दसवीं और बारहवीं परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले सभी छात्र छात्राओं को हार्दिक बधाई, शुभकामनाएं और जोहार। इस अवसर पर अभिभावकों, शिक्षकों और स्कूल प्रबंधन को भी मैं हार्दिक बधाई देता हूं। आप सभी छात्र छात्राएं खूब आगे बढ़े, यही कामना करता हूं। 15 मई को माओवादियों का भारत बंद, Jharkhand पुलिस अलर्ट। प्रतिबंधित संगठन भाकपा माओवादी ने 15 मई को भारत बंद का ऐलान किया है। इसको लेकर Jharkhand पुलिस मुख्यालय अलर्ट हो गई है। प्रदेश के सभी जिलों को अलर्ट जारी कर दिया गया है। बता दें, पुलिस के चौतरफा वार से बौखलाए भाकपा माओवादी ने एक बार फिर से बिहार और Jharkhand बंद का आह्वान किया है। चतरा में पांच नक्सलियों के मारे जाने के विरोध में प्रतिबंधित संगठन भाकपा माओवादी ने 15 मई को संपूर्ण उत्तर भारत बंद का ऐलान किया है। बंद की जानकारी मिलने के बाद Jharkhand पुलिस ने सभी जिलों को अलर्ट जारी कर दिया है। बता दें, भाकपा माओवादियों के पूर्वी रीजनल ब्यूरो के प्रवक्ता संकेत ने एक प्रेस विज्ञप्ति जारी कर 15 मई को उत्तर भारत बंद का ऐलान किया है। वहीं बिहार के गया में जो पोस्टर जारी किए गए हैं उनमें 14 और 15 मई को दक्षिण Jharkhand और दक्षिण बिहार में बंद का ऐलान किया गया है। हालांकि 14 मई के बाद बंद की पुष्टि नहीं हो पाई। वहीं 15 मई के बंद को लेकर भाकपा माओवादियों के द्वारा एक पत्र जारी किया गया है। Ranchi में कैंसर हॉस्पिटल का Cm Hemant ने किया उद्घाटन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Ranchi जिले के कांके स्थित सुकुरहुट्टू में बने कैंसर हॉस्पिटल का उद्घाटन किया है। बता दें, 400 करोड़ रुपए की लागत से बने इस हॉस्पिटल में बयासी बेड में मरीजों की भर्ती करने की सुविधा है। इस हॉस्पिटल का शिलान्यास वर्ष 2018 में तत्कालीन मुख्यमंत्री रघुवर दास ने किया था। कांके के सुकुरहुट्टू कदमा में ऋण पास के पास 23.5 एकड़ जमीन में टाटा ट्रस्ट की ओर से अस्पताल का निर्माण कराया गया।
गौरतलब है कि इस अस्पताल में ओपीडी का संचालन अक्टूबर 2022 से ही किया जा रहा है। अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित इस अस्पताल में जांच और इलाज की सुविधा मिलेगी। अत्याधुनिक उपकरणों से लैस 14 ऑपरेशन थिएटर अस्पताल में है। फिलहाल यहाँ 28 आईसीयू एवं ब्लड बैंक संचालित किया जाएगा। गौरतलब है कि जब इसका उद्घाटन किया गया था तो रतन टाटा ने कहा था कि बड़े शहरों में कैंसर का इलाज इतना महंगा है कि अर्थाभाव में लाखों मरीज जान गंवा देते हैं। अस्पताल में लोगों को किफ़ायती इलाज मिलेगा। आरबीएसके के तहत Jharkhand में छिहत्तर लाख बच्चों की हुई स्वास्थ्य जांच। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य एवं किशोर स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत Jharkhand के छिहत्तर लाख बच्चों की स्वास्थ्य जांच की गई। इनमें करीब दो लाख बच्चों का दवाई और 922 बच्चों का सर्जरी से इलाज भी किया गया। बता दें, बच्चों के स्वास्थ्य की रक्षा और समय रहते उनकी बीमारियों की पहचान करने के लिए राज्य में राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इस कार्यक्रम के तहत वित्तीय वर्ष 2022-23 में चौवन लाख बच्चों का और इस वित्तीय वर्ष में 22 लाख बच्चों की स्वास्थ्य जांच की गई। जिन बच्चों का हेल्थ चेकअप किया गया उसमें से करीब दो लाख बच्चों का इलाज दवा के माध्यम से किया गया है। वहीं 922 ऐसे बच्चे हैं जिन्हें सर्जरी की आवश्यकता थी, ऐसे बच्चों की सर्जरी भी कराई गई है। Ranchi में तैनात ट्रैफिक जवानों को मिली बॉडी वॉर्न कैमरा। राजधानी के सभी ट्रैफिक पोस्ट पर तैनात जवानों को बॉडी बॉर्न कैमरा उपलब्ध करवा दिया गया है। पिछले कुछ दिनों से कुछ पोस्ट पर बॉडी बॉर्न कैमरा लगाकर जवान ड्यूटी कर रहे थे, लेकिन अब सभी ट्रैफिक पोस्ट पर कैमरा उपलब्ध करवा दिए गए। ऐसे में न सिर्फ ट्रैफिक पुलिस कर्मियों पर नजर रखी जा सकती है, बल्कि पुलिस से बदतमीजी करने वाले लोगों पर भी कैमरा के रडार पर रहेंगे। बता दें, गुरुवार को Ranchi के ट्रैफिक एसपी हारिस बिन जमा ने बताया है कि Ranchi के सभी ट्रैफिक पोस्ट पर तैनात पुलिसकर्मियों को बॉडी बॉर्न कैमरों से लैस कर दिया गया। लगभग 100 कैमरे अलग अलग ट्रैफिक पोस्ट पर लगा दिए गए हैं, जिन्हें पहनकर ट्रैफिक पुलिस वाले ड्यूटी पर रहे हैं। अगले चार दिनों तक फिर होगी छवि रंजन से पूछताछ। ईडी की विशेष अदालत ने दूसरी बार निलंबित आईएएस अधिकारी छवि रंजन की चार दिनों की रिमांड की मंजूरी दे दी है। अब अगले चार दिन तक ईडी उनसे दोबारा पूछताछ करेगी। इससे पहले गिरफ्तार किए जाने के बाद ईडी को छह दिनों का रिमांड मिली थी। बता दें, इससे पहले 12 मई को छवि रंजन की रिमांड का आखिरी दिन था, जिसके बाद शुक्रवार को ईडी की विशेष अदालत में छवि रंजन को पेश किया गया। सुनवाई के बाद कोर्ट ने ईडी के आग्रह को मानते हुए पूछताछ के लिए उन्हें और चार दिन का रिमांड दी है। बता दें कि 4 मई को जमीन घोटाले में संलिप्तता पाए जाने के बाद Ranchi के पूर्व डीसीआईएस अधिकारी छवि रंजन को Ranchi से गिरफ्तार कर लिया गया था।
पश्चिमी सिंहभूम में सीआरपीएफ आईजी ने मानसून से पहले नक्सल ऑपरेशन तेज करने का दिया आदेश। Jharkhand में सीआरपीएफ आईजी की कमान संभालने के बाद विधि कुमार बिरदी लगभग पाँच माह से नक्सलियों के प्रभाव वाले तुम्बा हाका और सरगजबुरु को केंद्र बिंदु में रहकर काम कर रहे हैं। यही वजह है कि एक सप्ताह में आईजी दूसरी बार पश्चिमी सिंहभूम जिला मुख्यालय चाईबासा के दौरे पर पहुंचे। आईजी बिरदी 9 मई को दोपहर बाद चाईबासा पहुंचे थे। इसके बाद 10 मई को उन्होंने सीआरपीएफ के कोल्हान रेंज कार्यालय में पुलिस व सीआरपीएफ के डीआईजी व सभी बटालियन के कमांडेंट के साथ बैठक कर कोल्हान रिजर्व क्षेत्र के जंगलों व यहां बसे गांवों को नक्सलियों से मुक्त कराने को लेकर मंथन किया है। जानकारी के मुताबिक आईजी बिरदी ने पदाधिकारियों को स्पष्ट निर्देश दिया है कि मानसून से पहले इस पूरे इलाके में सुरक्षा बल, Jharkhand जगुआर, कोबरा और जिला पुलिस बल की संयुक्त टीम बनाकर सघन छापेमारी अभियान चलाया जाए। ऑपरेशन पर दोनों डीआईजी अपनी नजर बनाए रखे हैं। जेएसएससी द्वारा जारी कैलेंडर फेल। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा जारी कैलेंडर फेल हो गया है। बता दें, आयोग ने पिछले माह आने वाली बहालियों तथा आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं एवं परिणाम का कैलेंडर जारी किया था। इसके तहत मई माह के प्रथम सप्ताह में दो प्रतियोगिता परीक्षाओं को लेकर विज्ञापन जारी होना था, लेकिन दोनों में से एक भी प्रतियोगिता परीक्षा का विज्ञापन प्रकाशित नहीं हो सका। बता दें, आयोग ने कुल 10 प्रतियोगिता परीक्षाओं का कैलेंडर जारी किया था। इनमें न केवल पूर्व में जारी विज्ञापन के आधार पर आयोजित होने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं एवं परिणाम की संभावना समय तय किया गया था, बल्कि आने वाली बहाली तथा उनकी परीक्षाओं एवं परिणाम का भी संभावित समय तय किया गया था। मई के प्रथम सप्ताह में Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 तथा Jharkhand नगर पालिका सेवा समग्र प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का विज्ञापन जारी होने वाला था। Jharkhand में कक्षा एक से सातवीं तक की परीक्षा के मूल्यांकन की तिथि बदली। सरकारी व सरकारी मान्यता प्राप्त विद्यालय में चल रहे कक्षा एक से सातवीं तक की परीक्षा का मूल्यांकन की तिथि एक बार फिर से बदला गया है। अब 10 जून तक मूल्यांकन कार्य पूरा करने का निर्देश दिया गया है। बता दें, इसके लिए गुरुवार को Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के निदेशक किरण कुमारी पासी ने संशोधित तिथि जारी की है। मूल्यांकन कार्य पूरा करने के बाद 12 जून को परीक्षा फल घोषित किया जाएगा। बता दें, सरकारी विद्यालय में गर्मी की छुट्टी 19 मई से शुरू होगी, वहीं 10 जून तक छुट्टी रहेगी। ऐसे में निर्देश दिया गया है कि 19 मई तक मूल्यांकन का कार्य पूरा कर लेना है, वहीं 10 जून तक परीक्षा फल एवं प्रगति पत्रक का निर्माण सुनिश्चित करना है। Jharkhand में हीट स्ट्रोक से बचाने के लिए विभाग का सुझाव जारी। गर्मी बढ़ने के साथ डायरिया समेत अन्य मौसमी बीमारियों का प्रकोप बढ़ गया है। वर्तमान में शहीद निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज एवं हॉस्पिटल में डायरिया, फूड पॉइजनिंग के लक्षण वाले मरीजों की संख्या में तेजी से इजाफा हुआ है। बता दें, तेज धूप में हीट स्ट्रोक के मरीजों की संख्या में भी बढ़ोतरी हुई है। इससे बचने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने लोगों के लिए सुझाव जारी किया है।
बता दें, मेडिसिन विभाग के एचओडी डॉक्टर यूके ओझा बताते हैं कि गर्मी के दिनों में उल्टी दस्त के मरीज बढ़ जाते हैं। आम दिनों में जहां 10 से 20 मरीज ही आते हैं, वहीं इस समय यह बढ़कर 60 से 70 तक पहुंच रही है। वर्तमान में मेडिसिन विभाग के ओपीडी में उल्टी, तेज बुखार, कमजोरी, सिर दर्द, चक्कर आदि की शिकायतें लेकर मरीज पहुंच रहे हैं। आमतौर पर यह हीट स्ट्रोक के लक्षण हैं। Jharkhand में शुरू हुआ मिशन लाइफ अभियान। Jharkhand सरकार के वन, पर्यावरण और जलवायु परिवर्तन विभाग, Jharkhand state pollution control board और centre for environment and energy development द्वारा संयुक्त रूप से गुरुवार को मिशन लाइफ पर जन जागरूकता अभियान की शुरुआत की गई। यह अभियान आगामी पाँच जून तक चलेगा। इसका उद्देश्य एक लाख लोगों को इस अभियान से जोड़ना है। बता दें, मिशन लाइफ के उद्देश्य के प्रति नागरिकों में जिम्मेदारी की भावना को बढ़ावा देने और इसके मूल्यों को दैनिक जीवन में आत्मसात करने के लिए प्रेरित करना है। इस अभियान के पहले दिन कई रचनात्मक गतिविधियों की कड़ी में जवाहर विद्या मंदिर श्यामावली के छात्रों द्वारा मिशन लाइफ के लोगों को मानव श्रृंखला के जरिए जागरूक किया गया है। धन्यवाद।